क्विंटन डिकॉक की शतकीय पारी से दक्षिण अफ्रीका ने केपटाउन में खेले गए तीसरे वनडे मैच में भारत को हराकर सीरीज तीन शून्य से अपने नाम कर लिया। दक्षिण अफ्रीका ने तीसरे वनडे मैच में भारत के सामने जीत के लिए दो सौ अठासी रन का लक्ष्य रखा था। भारतीय टीम दो सौ तिरासी रन पर ऑल आउट हो गई। दक्षिण अफ्रीका ने यह मुकाबला चार रन से जीता। इससे पहले भारतीय टीम ने टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला लिया। मलान एक रन, टेम्बा बावुमा आठ रन और एडम मार्कर पंद्रह रन बनाकर आउट हो गए। मगर इसके बाद क्विंटन डिकॉक ने डुसन के साथ 144 रन की मजबूत साझेदारी की। क्विंटन डिकॉक ने वनडे में अपना सत्रहवां शतक जड़ा। उन्होंने जैक कैलिस के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली। क्विंटन डिकॉक 124 रन की पारी खेलकर आउट हुए। डुसन ने बावन रन और डेविड मिलर ने उनतालीस रन का योगदान दिया। दक्षिण अफ्रीकी टीम उनचास दशमलव पाँच ओवर में दो सौ सतासी रन पर ढेर हो गई। भारत के लिए प्रसिद्ध कृष्णा ने सबसे ज़्यादा तीन विकेट लिए। दीपक चहर और जसप्रीत बुमराह को दो दो सफलता मिली, वहीं युजवेंद्र चहल को एक विकेट मिला। लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम ने कप्तान केएल राहुल का विकेट जल्दी गंवा दिया। केएल राहुल सिर्फ नौ रन बनाकर आउट हो गए। मगर इसके बाद शिखर धवन और विराट कोहली ने पारी को संभाला और अंठानवे रन की साझेदारी की। शिखर धवन इकसठ रन और विराट कोहली पैंसठ रन बनाकर आउट हुए। ऋषभ पंत खाता भी नहीं खोल सके, वहीं श्रेयस अय्यर ने 26 रन की पारी खेली। सूर्य कुमार यादव ने उनतालीस रन बनाए। दीपक चहर ने चौंतीस गेंद में चौवन रन की पारी खेलकर मैच को रोमांचक बनाया, मगर वह टीम को जीत नहीं दिला सके। मैच के आखिरी ओवर में भारतीय टीम को जीत के लिए छह रन बनाने थे। ओवर की दूसरी गेंद पर युजवेंद्र चहल आउट हो गए। दक्षिण अफ्रीका ने यह मुकाबला चार रन से जीत लिया। इस जीत के साथ ही दक्षिण अफ्रीका ने सीरीज को तीन शून्य से अपने नाम कर लिया। खेल जगत और अन्य लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।